नमस्कार, स्वागत है Todez के इस खास प्रेजेंटेशन में। Delhi High Court ने केजरीवाल सरकार को तगड़ा झटका दिया है। हाई कोर्ट ने दिल्ली सरकार की मरीजों के खिलाफ संबंधी Notification को खारिज कर दिया है। Notification खारिज होने के बाद अब पहले की तरह कोई भी दिल्ली के गुरु तेग बहादुर अस्पताल में इलाज करा सकेगा। हाई कोर्ट ने साफ किया कि दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में इलाज में किसी भी मरीज के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने माना कि दिल्ली सरकार का सर्कुलर मनमाना है। मेडिकल सर्विसेज में भेदभाव किसी भी लिहाज से मरीजों के साथ नाइंसाफी है। अदालत ने सर्कुलर को फंडामेंटल राइट्स का कत्ल माना। मालूम हो कि दिल्ली सरकार ने एक Notification अप्लाई कर दिल्ली के अस्पतालों में 80 प्रतिशत तक इलाज की सेवाएं केवल दिल्ली वासियों के लिए रिजर्व कर दी थी। इसके साथ ही दिल्ली के अस्पतालों में 80 प्रतिशत के तहत इलाज कराने के लिए Voter ID कार्ड कंपलसरी कर दिया गया था। दिल्ली सरकार की इस Notification को एक NGO ने हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। पिटीशन पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने अब इस Notification को खारिज कर दिया है। इससे एनसीआर के करोड़ों लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। गुरु तेग बहादुर अस्पताल में दिल्ली के बाहर के मरीजों पर दिल्ली वासियों को प्रायोरिटी देने के फैसले के खिलाफ दायर पिटीशन पे हाई कोर्ट ने 8 अक्टूबर को ही सुनवाई पूरी कर ली थी। इसके बाद हाई कोर्ट ने फैसले को सुरक्षित रख लिया था। अब हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। इस फैसले के बाद Arvind Kejriwal सरकार को बैकफुट पर आना पड़ गया है और उनकी चुनावी रणनीति एक तरह से फेल हो गई, जिसमें वो दिल्ली वासियों को ये जताने की कोशिश कर रहे थे कि दिल्ली के हॉस्पिटल्स पर दिल्ली वासियों का पहला हक है। उम्मीद है आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया होगा। आप अपने कमेंट्स हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.